हेलो एबरिवान, वेलकम बैक तो माई चैनल को कुविद्राहत, उमीद करती हूँ आप सब खेरे से होंगे, मैं भी बिल्कु ठीक्टा हूँ, तो आज मैं लेके आई हूँ छोटे बच्चों का पसंदीदा सेरेलेक्स, जिसे हम होमेड तरीके से घर में कैसे बना सकते हैं, ब मैंने यही बना कर उन्हें अपने हाद से खिलाया है, मार की वाया भी नहीं दिया है, अब यह चोटा कप है, इस injection मैंने अच्छा साब किया है, फिर धोया है, दोकर मैंने इस सूखा लिया है, अच्छे सा सुख चुका है, देखिए, मिल्कुल भी इस नर्मी नहीं है, मैं आप कितने दिन का बना रहे हैं, तो मैं ये सिर्फ एक हथते का बना के रखती थी, और एक हथते का ही aan आपी बना रही हूं, जैसमें और पांच बदाम लिए हैं, और चार मैंने साबुत काजुलिये हैं और आप चाहे तो ये बादाम के जो उपर के छिलका है इसे हटा सकते हैं मैंने ये छिलका रही हटाया है और मखाने लिए है मैंने डेड़ मोठी अब दलिये का समान मैंने आपको दिखा दिया है और यहां मैं साथ में ही आपको बना के दिखा रही हूँ बच्चे के लिए एक खिचडी खिचडी भी आप इस तरीके से बना सके रख सकते हैं जब आप साबो चावल के बनाते हैं तो उसे गलान में टाइम लगता है और इस तरीके से पौडर बना के बच्चे को देते हैं तो बच्चा आसानी से खा भी लेता है और ये पग भी बहुत जल दे जाती है और मैंने ये एक कप मॉमकी डाल ली है चिलके वाली आप चाहे तो दुली भी ले सकते हैं मगर चिलके वाली डाल रहेंगे इसमें बहुत जादा पौशन होता है और आधा कप मैंने चावा ले लिए हैं इसी कप से मैंने ये दूनों चीजे नापी हैं जिसमें मैंने एक कप डाल और आधा कप चावाल तो ये दूनों डाले मैंने इसमें ली हैं अगर आप थोड़े बड़े बच्चे के लिए बना रहे हैं जैसे छे महीने से जादा का बच्चा है साथ महीने का ये आठ महीने का और थोड़ा बहुत तीखा खा लेता है तो आप इसमें एक हरी मिर्च डाल कर उसे फ्राई कर सकते हैं और जब आप उसे पीशेंगे तो कीशेंगे घाएई अगर बेबी नहीं खाता है आप लहारी मिर्च डाल सकते हैं तो आप इसे चार से पाँच का लए मिर्च फिर ऑंपिर इसे भारी कर पीश सके हैं तो देहिए सबसे पहले मैंने यह दलिया रोस्ट करूंगी यहां अशलो रहे हो दल्यों पर हम तो दलिये में आप और भी अगर कोई ड्राइफ रूट डालना चाहते हैं to डाल सकते हैं अगर बच्चा 6 महिने से ज्यादा का है अभी बच्चा 6 महिने का है और खाना अभी उसने स्टार्टी किया है तो इसलिए मैं यहां ड्राइफ रूट की कौंटिटी थोड़ी कम ले र सकते हैं थोड़े से मघस भी डाल सकते हैं पिस्ता डाल सकते हैं बच्चे की चोईज के हिसाब से या बच्चे के खाने को पर इसे एड़ कर सकते हैं तो देखिए यहां कलर चेंज हो चुका है इसे निकाल लेंगे और पहले हम इसे ठंडा कर लेंगे फिर हम इसे बारिक करके अच्छे से मिक्सर में पीस लेंगे तो बस मैंने यहां फिल्म को बंद कर दिया है और देखिए कितने अच्छे से यह सीख चुका है तो इसे निकाल लेते हैं और इसी बरतन के अंदर देखिए दुभारा से मैं वो ड्राइफ रूट ड्रोस्ट कर रही हूं जो मैंने आपको दिखाएं थे मखाने बच्चे की हड़्ियकरियों बहुत ज़्यादा आच्छे होते हैं और छे महीने की बच्चे की ग्रोध ऐसी होती है जिसमें दिमाग भी बहुत ज़्यादा बढ़ता है इसलिए हम इसमें बादाम भी डाल रहे हैं और काजु भी बहुत ज़्यादा फाइदे बंद है तो हम यह भी एट कर रहे हैं तो बस इन्हें हलका सा मैंने रोस्ट कर लिया है ज़्यादा जलाना नहीं है देखिया हलका से इन पर कलर आ चुका है इसे भी निकाल लेते हैं और इसी कढ़ाई में जो मैंने आपको खिच्वी बताई थी बच्चे के लिए उसे ही भी रोस्ट कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसे भी पीजना है साथ ही मैं हम एक साथ सारी चीज़ों को अलग-अलग इस तरीके से रोस्ट कर लेंगे बस इनमें भी हलके से खुष्भू आने लगे इसे भी निकाल लेना है और निकाल कर ठंडा करें लेना है फिर इसे भी हमें ग्राइंटर लेना है तो बस देखिए यहां यह हलक असा इसे color change हो चुका है यह अच्छě से चुके हैं इन्हें हम निकाल लेते हैं और इन्हें भी हम ठंडा कर लेंगे बहुत अच्छे खुश्बू आ रही है यकिन मानिए बच्चे को बहुत पसंद आएगा यह आप देखें ये भी ठंडा हो चुका था दलिया मैंने जो रोस्त किया था पहले हम दलिया को ग्राइंड करेंगे क्योंकि हमें इसे काफी दफ़ा निकाल कर चानना है और ये भी देखिए अच्छे से सिख चुके हैं और ये अच्छे से ठंडे भी हो चुके हैं दो चमच मैंने यहां चीनी लिए हैं मीठा आप अपने बच्चे के हिसाब से लें क्योंकि शुरुआत में मीठा बच्चे को कम दें क्योंकि मीठा जादा फायदे बन नहीं होता है नुकसान की चीज है इसकी जगा आप थोड़ा सा गुड़ भी डाल के दे सकते हैं तो बस देखिए यहां ले लिया मैंने एक जार और ये पहले मैं सबसे पहले दल्या डालूंगी रोस्ट क्या हुआ और इसे मैं ग्राइंड कर लूँगी और देखिए मैंने यहां पीस लिया है और अच्छा साथ एकी पाउडर बन चुका है मगर मुझे इसे चान नहीं क्योंकि बच्चा भी छोटा है तो इसलिए मैं चान रही हूँ अगर बच्चा बड़ा है जिसे मैंने आपको बताया 6 महिने से ऊपर का है और खा लेता है तो आप इस तरीके से भी बच्चे को दे सकते हैं बना कर दूद में दूद में पकाना पड़ेगा थोड़ा सा साबुद दलिया थोड़ा देल से गलता है और पिसावा गदलिया जो हम इस तरीके से बनाएंगे जल्दी हो जाता है बस ये छान लिया है फिर से पीसेंगे हम और बच्चों को ये बहुत पसंद आता है एक बार बना के देंगे आप मारकीट का सेरेलेक्स भूल जाएंगे बच्चों को देना और इसी तरीके से घर में बना कर अपने बच्चों को खिलाया करेंगे फायदे मन भी है और आपको पता भी है आपने किस तरीके से बनाया है कितनी सफाई से बनाया है अपने बच्चों को पूरी धियान में रखे सफाई को तो बस यह देखिए मैंने तीसरी भार भी इसे ग्राइंट कर लिया है और यह थोड़ा सा बचा है इसे हम निकाल लेंगे अब हम इसे नहीं एट करेंगे क्योंकि मिक्सर में अब नहीं पिस रहा तो इसे निकाल देते हैं जो बचा है उसी का प्रसेस पूरा करते हैं तो देखिए थोड़ा सा यह दर दरा है जैसे सूजी होती है उसी थरीके का बनगर तयार हुआ है तो इसे रखते हैं साइड इसमें डाइट कर देंगे चीनी दो चमच और वो ड्राइफ रूट जो हमने प्रोस्ट किया थे बस इन्हें हम जब तक पीस हैं जब तक इसका पौडर नहीं बन जाता और देखिए पीस के यह बिल्कु पौडर जैसा हो चुका है देखिए इस तरीके का होना चाहिए पकने के बाद यह जूद में आप जब पकाएंगे इसे दूद में तो यह अच्छे से गल जाएगा इस तरीके से केड़ा बिल्कु नहीं रहेगा अब यह सब हम इसके अंदर एड़ कर देते हैं और अच्छे से मित कर लेंगे इसे और इसे हम किसी भी साफ बरतन के अंदर भरके रखेंगे किसी भी साफ डब्बे में और बच्चे को जब आप बनाना हो बच्चे के हिसाब से इसकी मातरा लें और बना के दे सकते हैं चे महिने के बच्चे को तकरीबन दो चम्मत से धाई चम्मत तक बना कर दें, जादा एक दम से नहीं देना है क्योंकि बच्चों को शुरुआत में थोड़ा कमी देना है, बच्चे जैसे खाने लगे, बच्चे की कुराग बढ़ने लगे तो कॉंटिटीटू को आप बढ़ के स्मेल नहीं होनी चाहिए आप यह जो पाउडर मैंने बनाया है सेरे लेक्स इसे इसमें आड़ कर देंगे और इसे हम बंद करके रख देंगे यह हफते भर अराम से चल जाएगा अगर आप जाधा टाइम के लिए बना रहा है यह 6 महीन एक तलक भी बिल्कुल खराब नहीं करके रखें बस यह मैंने इसमें सारा देकी एक बार का एक हफते का बच्चे का बन चुका है और मैंने यह मेरे घर में चोटा बेबी आया है यह मैंने उसी के लिए बनाया है मैंने सोचा आपके बच्चों के लिए भी वीडियो शेयर की जाए आप यह हो चुका था आप ब जल्दी जाएगा बड़ा बच्चा है तो बड़े बच्चों को आप नॉर्मल खिज्री जैसे घर में बनाते हैं मूम की डाल की वही बना के खिला सकते हैं और ये बड़े बच्चे के लिए बना रहा है छेमेनी से उपर के बच्चे के लिए तो इसमें हरी मिर्च भी एट करें एक हरी मिर्च जिता बच्चा तीका खा लेता हो अगर हरी मिर्च नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें काली मिर्च भी डाल सकते हैं तीन से चार बस दाल मैंने चिलक वाली इसलिए दीद लिए थी क्योंकि उसके अंदर बहुत ज़्यादा पोशन होता है तो बस इसे भी हम डबे में कर लेंगे इससे पहले हम डालेंगे इसमें नमक नमक बच्चे के टेस्क के अकोडिंग थोड़ा कम रखे नमक भी ज़्यादा अच्छा नह करेंगे हम और देखी यहां फिर से मैंने पीस लिया है बस इसी तरीके साब खिचडी बना कर तयार कर सकते हैं पानी लें पाइन को पानी को अच्छे से बोईल होने दें उस पानी में इसे डाल कर अच्छे से मिक्स करें इसे भी घढ़ा कोने तक पका लें और बच्चे को देशी घी या मक्षन बच्ची के कॉंटेटी के हिसाब से उमर के हिसाब से उसे डाल कर खिला सकते हैं और देखिए कितनी आसान तरीके से आप छोटे बच्चे के लिए खिचडी भी तैयार कर सकती हैं तो यह हमने खिचडी वाली नमकीन खिचडी भी बच्चे के लिए ब पराब नहीं होगा, मगर बच्चे को लिए हमें थोड़ा फ्रेश ही मनाना चाहिए, एक हफ़ते का ये पंदर दिन का बना के रखें और अपने बच्चे को खिलाएं, बच्चे इससे बहुत जादा सेहत मन भी होंगे, बच्चे को फाइदा यू बहुत देगा, आप एक टा और एक पार जरूर बनाएगा घर के चोटे बच्चों के लिए, अगर आपके घर में चोटे बच्चे नहीं हैं, परोसियों के घर में चोटे बच्चे हैं, या किसी रिष्टतार के घर में चोटे बच्चे हैं, तो आप ये उन्हें बता सकते हैं, मेरी वीडियों उनके प हैं अपने कमेंट और अपनी राय मुझे अच्छी दे सकते हैं तो देखिए मैंने यहां लेबल भी चिपका दिया है इस पे मुझे भी याद रहेगा आप भी इस तरीके से लेबल चिपका लेगें तो आपको भी याद रहेगा बस बनाएं और अपने बच्चे के साथ इंजोई करें आप इसे रिष्टधारों में भी छोटे बच्चों के लिए बना कर गिफ्ट कर सकते हैं क्योंकि घर का हेल्दी बना खाना सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है आप ये मेरी वीडियो कहां से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा आप मेरी वीडियो इंस्ट्राग्राम फेस्बुक पर फोलो कर सकते हैं अपनी कमेंट अपने राये महां दे सकते हैं और अगर आपको कोई बात चीज इसमें समझ में नहीं आई हो तो आप मुझे कमेंट करके पोस्ट सकते हैं मेरी ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए मेरी इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल बटन को जरूर दमाएं मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहु शुक्रिया